आज ना आरव बहुत जिद कर रहा था कि उसे पानी पूरी खानी है। तो जब भी वो पानी पूरी खाने की ज़िद करता है ना तो मैं हमेशा कोशिश करती हूँ कि घर पे ही बना लूँ, क्योंकि जो बच्चे वगैरह हम सब है ना घर पे ही बना के खा लेते हैं। उससे क्या है कि हाइजीन भी पूरी मेंटेन हो जाती है और जो घर की पानी पूरी का ना टेस्ट भी अलग ही होता है। तो मैं उसी की तैयारी में लग गई थी। यहाँ पे मैं आ गई हूँ किचन में और यहाँ पे मैंने ले लिया है कुकर, आलू और बाकी की भी जो जो चीज़ें चाहिए ना मैंने सब निकाल ली है। तो सबसे पहले ना आलू बॉयल होने के लिए चढ़ा देंगे। यहाँ पे थोड़े ज़्यादा आलू लिए मैंने, क्योंकि साथ में मैं ना आलू की और टमाटर की सब्ज़ी भी बना लूँगी और पानी पूरी तो जो पानी और मसाला है वो घर पे बना लूँगी। बाकी पूड़ी है ना मैंने रेडी रेडीमेड ही मंगा ली थी मार्केट से, क्योंकि उसे बनाने में बहुत ज़्यादा टाइम हो जाता है। और अभी वैसे भी शाम के लगभग चार से पाँच बज गए थे, तो अगर मैं अभी पूरी बनाने की और तैयारी करती तो काफ़ी टाइम चला जाता। इस वजह से मैंने जो है ना पूरी रेडीमेड मंगा ली थी मार्केट से और पानी वगैरह मैं घर पे बना के तैयार कर रही हूँ। तो आलू मैंने बॉईल होने के लिए चढ़ा दिए हैं, इसमें से दो तीन आलू की मैं सब्ज़ी बना लूँगी और बाकी का जो है मसाला बना के तैयार कर लूँगी पानी पूरी के लिए। तो यहाँ पे मैंने आ, मतलब टमाटर तो सब्ज़ी में यूज़ आएंगे तो टमाटर भी ले लिए, हरी मिर्च और प्याज ले लिए। तो हरी मिर्च मैं थोड़ी ज़्यादा कट कर रही हूँ क्योंकि थोड़ी सी मैं सब्ज़ी में यूज़ कर लूँगी और बाकी की जो है ना मसाले के अंदर डाल दूँगी। तो काफ़ी अच्छा लगता है जब उसमें मसाले में हम हरी मिर्च भी डालते हैं ना तो बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। तो बारीक बारीक चॉप कर लिए मैंने हरी मिर्च, तो इसमें से आधी मैं मसाले में डालूँगी और आधी जो है ना सब्जी में यूज़ कर लूँगी। और इसी के साथ में मैं प्याज भी कट कर रही हूँ क्योंकि हमें जो मसाला होता है ना उसमें प्याज बहुत ज़्यादा पसंद है। काफ़ी अच्छा एकदम टेस्टी तीखा सा मसाला और जो पानी भी होता है ना एकदम तीखा बनाते हैं तो काफ़ी टेस्टी लगता है। तो सोचा आज अपनी यूट्यूब फैमिली के साथ भी मैं शेयर करती हूँ कि जब भी हमारा पानी पूरी खाने का मन होता है तो हम किस तरीके से तैयार करते हैं। तो देख सकते हैं अभी मैंने हरी मिर्ची और प्याज को ना कट कर लिया है। बहुत ज़्यादा फाइन मतलब बहुत ज़्यादा बारीक नहीं किया है, थोड़ा सा प्याज को तो हल्का सा मोटा मोटा रखा है, हरी मिर्च को हल्का सा मैंने बारीक कर लिया है। इसके बाद पानी की तैयारी कर लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने धनिया पुदीना ले लिया है। जो पुदीना है ना मैंने ऊपर ही हमारे छत पे लगा रखा है गमले में, तो मैं वहीं से तोड़ के ले आई थी। तो ये बिल्कुल है ना मतलब नरम नरम ही है, तो इसलिए मैंने जो इसकी डंडियाँ थी ना उनको भी नहीं हटाया था। अभी वैसे भी ठंड में काफ़ी कम इसकी ग्रोथ होती है ना, तो बहुत कम कम ही था, तो मैंने ले आई थी उसके साथ और अच्छे से वॉश कर लिया था। और इसमें थोड़ा सा एक इंच अदरक का टुकड़ा, पाँच सात हरी मिर्च डाल दिए, धनिया पुदीना इन सबको पीस लेंगे। जो इसका पानी बनता है ना बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है, क्योंकि पुदीने का और धनिए का और हींग का जो एकदम तीखा सा एकदम जो एकदम टेंगी टेस्ट होता है ना हमको काफ़ी पसंद है। तो मैंने एकदम बिल्कुल अच्छे से पीस लिया है इसको बारीक और अब हम इसको निकाल लेंगे किसी भी बाउल के अंदर। तो यहाँ पे मैंने निकाल लिया है। अभी मैंने इसमें ना बर्फ़ के टुकड़े नहीं डाले थे क्योंकि ठंडियों का मौसम है तो मैंने नहीं डाले, इस वजह से इसका जो कलर है ना हल्का सा काला हो गया। अगर आप इसका कलर एकदम ग्रीन रखना चाहते हैं ना तो जब आप इसे पीसे तो इसमें बर्फ़ का यूज़ करें, मतलब दो तीन क्यूब बर्फ़ डाल देंगे ना तो ये बिल्कुल भी इस तरह से काला नहीं पड़ेगा।
और अभी मैंने इसमें थोड़ा सा अमचूर पाउडर डाल दिया है क्योंकि मेरे पास नींबू नहीं था, इसलिए मैंने अमचूर पाउडर डाल दिया। अगर नींबू डालती हूँ तो मैं अमचूर पाउडर नहीं डालती हूँ। अब इसमें रेगुलर नमक डाल दिया एक छोटी चम्मच और इसी के साथ में आधा छोटी चम्मच काला नमक डाल दिया है। तो बैलेंस करके डालिएगा, कभी ज़्यादा ना हो जाए नमक। पहले शुरुआत में आप थोड़े कम कम ही डालिएगा मसाले अगर आप बनाएँ तो। थोड़ा सा डाल दी हींग। तो ये हींग बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग नहीं होती, इसलिए मैंने एक चौथाई चम्मच डाल दिया है। और बस अब फाइनल में हम डाल देंगे इसमें जो पानी पूरी का रेडीमेड मसाला आता है ना, मैं हमेशा पुष्प ब्रांड का ही यूज़ करती हूँ। तो लगभग एक बड़ी चम्मच के करीब जो है ना, ये पुष्प ब्रांड का मसाला ले लिया है। तो बस हमें और कुछ भी ज़्यादा कुछ डालने की इसमें ज़रूरत नहीं पड़ती और बहुत ही टेस्टी सा पानी जो है ना, एकदम तीखा और खट्टा सा पानी बन के ना तैयार हो जाता है। तो ये मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया है और अभी हम क्या करेंगे, इसको छान लेंगे। वैसे अगर आप चाहें तो नहीं भी छाने तो भी चलता है, लेकिन बच्चे वगैरह भी सब खाते हैं तो कभी-कभी होता है जैसे हरी मिर्च के और जो बड़े-बड़े पार्टिकल्स बच जाते हैं ना, तो अगर हम छान लेते हैं तो एकदम अच्छे से जो है ना पानी बन के तैयार हो जाता है। तो यहाँ पे थोड़ा और पानी मैंने डाल दिया था, मतलब हम चार से पाँच जने हैं खाने वाले, तो उस हिसाब से मैंने पानी जो है ना एडजस्ट कर लिया था। और अभी मैं लास्ट में इसको टेस्ट कर रही हूँ, तो आप भी जब भी बनाएं तो इस तरह से टेस्ट कर लें। अगर कोई भी चीज़ कम ज़्यादा है तो आप उसे एडजस्ट कर सकते हैं। पानी बन के तैयार हो गया है, देख सकते हैं पूरी भी आ गई थी, आरव लेके आ गया था फटाफट से, पापा के साथ गया था वो तो। और अभी देख रहे हैं हम, देखो आलू भी है ना अच्छे से बॉईल हो गए हैं, तो आलू को भी ना फटाफट से छील लेंगे। तो अभी मैंने निकाल के छील लिया है आलू को। और सबसे पहले ना थोड़े से मसाले के लिए मैं यहाँ पे कट कर रही हूँ। अभी तो काफ़ी गर्म है, लेकिन जब बच्चों के लिए कोई भी चीज़ बनती है ना तो बहुत जल्दी करते हैं, तो सब कुछ जल्दी जल्दी करना पड़ता है, क्योंकि वो वेट नहीं कर रहा था, उसे फटाफट खाने थे। जब से मतलब चीज़ कोई भी बनने लगती तब से ही बच्चे पूछने लग जाते हैं बन गई क्या, बन गई क्या। तो इसी तरह से आरव भी बार बार बीच बीच में आ रहा था, तो मैंने फिर वेट भी नहीं किया था ठंडा होने का। मैंने क्या करा था, जो मसाले के लिए मुझे चाहिए थे वो मैंने कट कर लिए बड़े बड़े पीसेस में, और इसमें जो प्याज हमने कट किए थे वो डाल दिए हैं, और इसी के साथ में आधी हरी मिर्च मैंने इसमें ऐड कर दी है। वैसे मेरे जो बच्चे हैं ना वो भी तीखा खा लेते हैं, इसलिए मैंने हरी मिर्च डाल दी है। अगर आपके बच्चे नहीं खाते हैं तो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। इसके साथ में डाल दिया काला नमक और रेगुलर नमक डाल देंगे। बहुत ज़्यादा चीज़ें हमें इसमें नहीं डालनी, बिल्कुल बेसिक जो टेस्ट होता है ना वही अच्छा लगता है इसमें। अभी इसमें डाल दी लाल मिर्च पाउडर, आप चाहे तो रेड चिली फ्लेक्स भी डाल सकते हैं। और जो हमने पानी बना के रखा था ना वो इसमें डाल देंगे चार पाँच चम्मच, मतलब एक बड़ा चम्मच के करीब आप डाल सकते हो। और अभी इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे, बहुत ही अच्छा टेस्ट लगता है इसका। तो अच्छे से आप या चाहें तो कोई मैशर से भी मैश कर सकते हैं, लेकिन मैं बस फटाफट, मुझे जल्दी थी तो मैंने ऐसे ही हाथों से मिक्स कर दिया था और फाइनल में हरा धनिया डाल दिया था।
बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनता है। इस तरह से अगर आप आलू का मसाला बनाएंगे ना पानी पूरी के लिए तो एकदम खाते ही रह जाएंगे, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनता है। तो अभी पानी और आलू का मसाला तो बन गया है। फटाफट से मैं सब्जी भी छोंक देती हूँ, क्योंकि फिर सिर्फ मुझे रोटी उतारनी रहेगी। तो यहाँ पे मैंने पैन चढ़ा दिया है, तेल डाल दिया लगभग एक बड़ा चम्मच, और उसमें राई जीरे को अच्छे से तड़का लिया है, थोड़ी सी हींग का पाउडर डाल दिया है। बहुत ही सिंपल सब्जी बनेगी लेकिन बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है। तो अब इसमें डाल देंगे जो हमने मिर्च काटी थी ना, बारीक बारीक कटी हुई हरी मिर्च डाल दिए और हरी मिर्च को हल्का सा भून लेंगे गैस की फ्लेम को बिल्कुल मीडियम पे करके, और फटाफट से जो बेसिक से मसाले हैं ना वो सब इसमें डाल देंगे। तो हल्दी मिर्च, धनिया धनिया पाउडर और जो नमक है डाल दिया है मैंने, और बस इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। और जो वो टमाटर लिए थे ना मैंने दो, उनको पीस लिया था, तो वो टमाटर की जो प्योरी है ना वो इसमें ऐड कर देंगे। पानी वगैरह कुछ भी ऐड नहीं किया है, सूखी सब्जी बना रही हूँ मैं तो। जो टमाटर का पानी था ना उसी से जो मसाला है ना अच्छे से पक जाएगा। और बस इसमें आलू को मिक्स कर देंगे और फटाफट से हमारी जो है ना एकदम जो सब्जी है ना एकदम टेस्टी सी वो बनके तैयार हो जाती है। तो अगर आप भी कभी जल्दी में हो ना इस तरह से सब्जी बना सकते हैं, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। बस हरा धनिया डाल देंगे और देखिए दो मिनट में सब्जी बनके तैयार हो जाती है। तो मैंने क्या किया था, आलू साथ में बॉईल कर लिए थे, तो यहाँ पे दो तीन आलू की मैंने सब्जी बना दी है और बाकी का जो है पानी पूरी का मसाला बना लिया है। और सब कुछ फटाफट से तैयार हो गया, बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगता है इस तरह से अगर हम करते हैं। हाँ, पूरी बनाने में थोड़ा टाइम चला जाता है। वैसे मैं बनाती हूँ घर पे भी, मैंने काफ़ी recipe दो से तीन आई थिंक recipe भी मैंने शेयर की है पूरी बनाने की भी, लेकिन आज मैंने पूरी घर पे नहीं बनाई थी, मार्केट से ही मंगाई थी। और देख सकते हैं एकदम टेस्टी सा जो मसाला है, पानी और पानी पूरी है ना एकदम तैयार हो गई है। आज दही चटनी वाली नहीं करी है मैंने तैयार, क्योंकि जल्दी थी, तो मैंने बस फटाफट से जो तीखी वाली पानी पूरी है ना यही बनाई है। और देख सकते हैं आरव आ गया है खाने के लिए बिल्कुल तैयार। तो अभी मैं उसे बना के खिला रही हूँ। और जो मेरी गुड़िया है वो अभी कोचिंग पे गई थी, वो नहीं आई थी, तो जब वो आएगी मैं उसे बना के खिलाऊँगी। लेकिन जब आरव है ना एकदम बोल रहा था यहाँ पे कि मैं यहाँ पे पानी पूरी खा रहा हूँ, बता रहा हूँ, तो वो सब चीज़ें बता रहा था। बहुत ही टेस्टी बनी थी वैसे पानी पूरी। आप भी जब चाहें तो इस तरह से बना के फटाफट से तैयार कर सकते हैं। तो अगर वीडियो पसंद आई हो ना तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, एक प्यारा सा कमेंट भी कीजिएगा। और अब मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and thank you for watching.